आज के क्लास में हम хот about a-OFF picture पड़ने जा रहा है कि exceptरी के क्या-क्या corona cola होते हैं ए आज कलके मौडन एज में पॉट्री को वह यूज है वाइट वेर बोडीज के नाम से भी जानता है वाइटवेयर बोडी के ज्यादा तर प्रोड़ेक्ट्स होते हैं। ज्यादा तर बोड़्ेक्ट्स होते हैं। सांगा, ज्यादा लिए। रूप में भास्के में, कि ज्याद सब्सक्राइब नाम दिखेंगे, इसको white wear bodies के नाम से जानते हैं तो white wear bodies के अंदर कौन कौन से categories होते हैं किस-किस फॉर्म में हम लोग इसके products को use करते हैं इसके अनुसार white wear bodies को categorize किया गया है जिसे कि ऐसे बडी जिसका यूज हम लोग Home Purpose से करते हैं, वाइट वेयर एट रिए हम काते हैं, ऐसे product जिसका यूज हम लोग Construction में करते हैं, जिसको classify हम लोग करते हैं आईसे प्रोडेक्ट जिसका यूज हम लोग यूज इलेक्टिकल एप्लाइंसें से से leur हें करते हैं और ऐसे प्रोडेक्ट क्लासिफिकेशन को और उस क्लासिफिकेशन के अंदर कौन-कौन से प्रोडेक्ट आते हैं पहला जो क्लासिफिकेशन है white wear at home है white wear at home का मतलब हम ऐसे बॉड़ि जिसका यूज हम लोग अपने घरों में करते हैं, तो इसके अंदर आता है टेवल वेर, टेवल वेर ऐसा बोडी होता है जिसको कि हम लोग टेवल सर्विसे के लिए करते हैं, जैसे कि हम लोग डाइनिंग टेवल पर जिस बोडी का जिस प्रोडेक्ट का यूज करते हैं, वो टेवल कहलाता है जैसे CROKERY WEAR है और DINER WEAR है सब का यूज हम लोग TABLES SERVICES के लिए या डाइनिंग टेबल पर करते हैं अगला जो HOM में पोर्टरी के प्रोडिक्ट का यूज करते है वो है ART WEAR के रूक में हम लोग इस टैचू का यूज करते हैं फिलावर विसे इसका यूज करते हैं कुछ ऱाइन सी लेंप के लिए की Hang कि ज़ूह हैं चाहि़ नोक करने के लिए हम्हान के लिए विजड़ फेंप Hariner's का달 है प्रोटेक्ट शक्राइड करते हैं जैसे कि सॉल्ट न Aryan ने और पेबर को रखकर के इसको खाने के में और अकोस्टemia EPA करते हैं क्योंकि जो वाइड वेर प्रोटेक्स होते हैं वह एकलbell के रूप में करते हैं। लुप में यह में करते है। बेकिंग डिसे के रूप में करते हैं। यह रही है यह लुप में…. ओवन वेयर के रूप में इसका यूज करते हैं, तो ओवन में जो प्रोटेक्ट का यूज हम लोग करते हैं, पॉरसिलीन के बने वेयर कहलाते हैं, कई सारे ऐसे प्रोटेक्ट होते हैं, जिसको की हम लोग डायरेक्ट फ्लेम के कॉंटेक्ट में यूज करते हैं, कि कोई भी चीज को गर्म करना होता है, हम लोग को फ्लेम के कॉंटेक्ट में करके गर्म कर सकते हैं, तो यह फ्लेम रजिस्टेंट वेयर होता है, इन सब यह सब दूसरा जो प्रोडेक्ट वह ऐसए प्रोडेक्ट से करते हैं जैसे से अधिरी वे इसे प्रोडेक्ट आते हैं जैसे कि हम लोग इन जेनरली बाथरूम के अंदर यूज करते हैं जैसे वास बेशीन है, सिंक है, फ्लस टैंक है, यूरिनल बेशीन है, या सीट्स है, यह सब जो प्रोडेक्ट होते हैं, यह कंस्ट्रक्शन के रूप में यूज करते हैं, दूसरा जो प्रोडेक्ट है, कंस्ट्रक्शन के रू आप देखिए फ्लो टाइस जो होता है उसका वेट काफं जादा होता है लेकिन वॉile्न होता है वोड़ीट होता है क्योंकि वॉथ ताइस चॉप outta there वोसे उसको पॉट्ब नहीं गाता है इसलिए यूज पर शेंहzens ब фин को warm कicios बीषन होता है साथ हीसाथ प्रोसेश होता है वह भी अलग होता है हुँ दूसरा जो टाइल्स होता है वह पार्किंग टाइल्स के रूप में हम लोग यूज करते हैं जहां पर गाडी को पार करते है उसका मेचनिकल स्टेंथ बहुत ज्यादा होना चाहिए तो वहां पे अलग इस के लावे कई तरीके के अलाव में यूज करने वाली करने वाला टाइलज या बातरूम जुक्राइब है इसका जो क्ल्सिफिकेशन है यह जो है इलेक्टिकल पोर्सलीन का काम क्या हुँता है कि जब लोग एलेक्टिकल एनरजी को एक जगह से दूसरे जगह ले जाते हैं टांसमीट करते हैं उस टांसमीशन में हमें एक एलेक्टिकल या या एलेक्टिकल रेस्टेंट मेटेरियल की ज़रुवत पड़ती है या एलेक्टिकल इंसुलेटर मेटेरियल की ज़रुवत पड़ती है उस केस में हम लोग एलेक्टिकल पोर्सलीन का यूज करते हैं इसको जनरली दो तरीके का कटेगराइज किया के हैं लो टेंसन इंसुले तक कर सकते हैं, 440 वोल्ट से उपर के टांस्मिशन के लिए हम लोग हाय टेंसन इंसुलेटर का यूज करते हैं दूसरा जो है spark plug हम लोग white wear product के रूप में यूज़ करते हैं जो कि हमारे bikes में, scooty में या और भी कई सारे engines में लगे होते हैं पीजो एलेक्ट्रिक मेटरियल होता है उसको बनाने के लिए भी हम लोग पोटरी के मेटरियल का यूज़ करते हैं इसमें क्या खास बात होती है इस ट्रेस हम लोग apply करते हैं तो इसमें electrical energy generate होता है आप लोग weighing machine देखे होंगे आजकल digital weighing machine आ गया है उसमें basically क्या होता है आप जब उसके उपर चड़ते हैं तो आपके दोरा एक stress apply होता है और वो stress apply होने के कारण उसमें electrical energy generate होता है और उस electrical energy को हम लोग measure करते हैं एक sensor के मदद से और ये detect करते हैं कि कितना electrical energy generate हुआ जो फेट हम लोग कम stress apply करते हैं तो या हम यूँ कहें कि हम लोग यदि उसके उसपर कम वेट अपलाई करते हैं तो कम electrical energy generate हो और जिससे कि वो डिडेक्ट करेगा हमारा sensor जो लगाया हुआ है कि कम electrical energy generate हो रहा मतलब weight कम है ज़ यदि हम लोग ज्यादार्व वेट उस पर अप्लाय करना है तो ज्याता इस ट्रेस प्लाय हो रहा है लेक्टिकल एनरजी जो जन रहे हो रहा है वह झाल्छा हो इस तरीक से डिड़ेक्ट किया जाता है इसको भी हम लोग क्वार्ज जैसे मेट्रियल से बनाते हैं अगला जो एलेक्टिकल अप्लाइसेंस है वो सबस्ट्रेट है सबस्ट्रेट क्या होता है कि आप लोग देखे होंगे कि हमारे यहां जो टीवी फ्रीज या और कंप्यूटर अप्लाइसेंस होते हैं या मोबाइल फोन्स होते हैं इसके जो मदर बोर्ड होते हैं या इसमें एक सर्कीट जहां लगा होता है उस सर्कीट को लगाने के लिए एक बोर्ड की जरूरत पर तो वो जिस बेस प्लेट के उपर लगाया जाता है इसको हम लोग सबस्ट्रेट काते हैं इस सबस्ट्रेट को बनाने के लिए भी हम लोग सिरामिक मेटरियल का यूज करते हैं अगला जो होता है फेरो मेगनेटिक मेटरियल होता है फेरो मेगनेटिक मेटरियल का एडवांटेज क्या होता है इसमें जो एनर्जी लॉस होता है वो कम होता है और इसके मदद से हम लोग टांस्फरमर्स या बैगनेट्स को बनाते हैं नेक्स जो प्रोडेक्ट होता है वो है इंडस्ट्रियल यूज के लिए वाइट वेर प्रोडेक्ट इसमें से ग्राइंडिंग मीडिया है और ग्राइंडिंग मीडिया का यूज हम लोग कुमली जो यूज करते हैं वाल में और मुल में कई सारे मेटरियल को ग्राइंड करने वह जो है थरमल इंसुलेटर होता है तो इस तरीके से और वह किसी चीज से आसानी से रियक्ट भी नहीं करता है तो सलीर हम डेंटल पोरसलीन के रूप में इसका यूज करते हैं काता है कि क होता है कि कहीं कि भी इस्प्रेइट के लिए आ पस चाहुत करते चीज झाफ पर νॉजल का वाह इस पर टाइब करता है वहाँ पर पीड बहूत जादा होता है इसलिए जो नॉजल ड़ने होने चाहिए वहाई अबसक्र थे जिस्टेंच सोने को withstand करने वाला material होनों से है इस वज़ा से हम लोग नोजल बनाने के लिए ceramic materials का यूज करते हैं प्रेसिंग और extrusion डाई जो मोल्ड होते हैं जिसका यूज हम लोग प्रेसिंग और extrusion के लिए करते हैं तो यह भी इसका जो हिस्ट्रेंफ होता ये काफीज़दा होता है तो यह सब पर ऐनदस्ट्रे का यूज हूवसे चैनिकल के चमिकुल्ट टांसफर एक जगह से दूसरे जगह करती है तो उनको जो है केमिकल रजिस्टेंस बॉडि की ज़रुद पड़ती है कि वह केमिकल आसानी से रियक्ट नहीं करें टांसपोर्टेशन के दोरान तब हम लोग वहां पर केमिकल रेजिस्टेंस बॉडी सीरामिक मिट्रियल का बना क करके इंडिस्टें में यूज करते हैं हीट रेजिस्टेंस बॉडी को हम लोग सिरामिक मिट्रियल से बनाते हैं जिसका यूज इंडिस्टें में किया जाता है कई सारे आटो मोबाइल के इंजन के पार्ट्स को सिरामिक से बनाया जाता है कि आजकल तो जो हाइंड गारिया होते हैं हाइंड गारियां होते उसके complete engine ceramic materials के बने होते हैं अगला जो होता है वो बायो ceramics का यूज इंडेस्ट्री में किया जाता है जैसे कि बोन का टांस्प्लाइंट करना या बैसिकली बोन्स का ही जो बोन के जो प्रोपर्टींस होते हैं वो इसलिए हम लोग बायू सिरामिक्स के रूप में सिरामिक मेटरियल का यूज करते हैं थैंक यू